उसके बाद जनता जनारदन से अपील करती हूँ कि एक बार मुझे सेवा का मौका दें और मुझे अपने आसिरवाद से अनुगरहित करें। ये जो पटना नगर निगम है बहुत बड़ा छेतर है। आज आजादी के 70 साल बाद भी हम बेसिक स्विधाओं के लिए लड़ रहे हैं। लोग सेटर जैकेड के बीच तोपेड़ाते हैं उसी बीच नगर निकाय के चुनाव चल रहे हैं। और त्माम जो पर्चासी है पर्चासी है परचासी ने जी पर्चासीeled पबलिक शुद्धाWी से पूरा लगातार प्रचासी का है या उनके करता का है है यह सकते हैं कि छुद्धाब कारसा रेंगी मेदान में जितने लोग ना तो आपकी पार्षत ख़िट चलेगी औना इस बार किसी प्रकार की रणनीती चलेगी जो जनता चाहेगी उसे ही कूर्षी विराजमान करेगी फिलाल इस वक्त में साथ मौझूद है पत्ना नगर निगम छत्र की डिप्टी मेर कंडिडेट है रेखा कुमारी जी इनी से ज पत्ना नगर ने का महिला से तमाम जो कंडिडेट है ऐसे में सबसे बड़ी सवाल उपते कि महिला किन मुद्धों पर लड़ रही है किन मुद्धों पर महिला खुल कर आ रही है सामने और किन मुद्धों पर आप यह निकल रहे हैं तो सबसे पहले आप से लोग पुछते है अब कन जनदा से अने concept क्रेट मेरी क्या करेंगे लिए眨 सबसे पहले आपना परीचाय देदू कि मेरा नाम अप बखर चया Peep और करमांग संध्या । उसके बाद जनता जनारधन से अपील करती हूं कि एक बार मुझे से का मौका दें और मुझे अपने आसिरवाद से अनुग्रहित करें मैं चुनावी यह जो पटना नगर निगम है बहुत बड़ा छेतर है और अभी तक जो मैं जितने भी दौरा कर रही हूं जिन्वाडों का उन्हें बहुत से ऐसे कारी हैं जो बिलकुल ही नहीं हुए जो कुछ वाड में मैं गई जहां नल है उस नल में पानी नहीं आता है लोग कुआ के पानी को पीने को विवस हैं खुले खुले खुए हैं उससे लोग पानी पी रहे हैं खुली नालियां हैं खुले मेन हॉल हैं जिससे मच्छर बढ़ रहा है भी देख रहा हूंगे अप लिए जन सुविधा केंदर होनी चाहिए हर वार्ड में कि वो अपनी समस्याएं जाएं और अपने समस्याओं को वहां कह सकें ताकि उसका निवारन हो औरतों के लिए देख रहे होंगे आपके औरतों के लिए कहीं भी सारवजनिक अस्थाल पे लेडिस टॉयलेट नहीं है त की तो बतलब की कुछ काम ही नहीं हुआ जबकि पिछले पांच साल में और डिप्टी मेर की अधिकतर महिलाए है। बहुत सी योजनाएं मेरे दिमाग में हैं जो मैं आने के बाद किर्यानमित करूंगी और आप लोगों को दीखेगेगा कि मैंने कुछ काम किया है। मैं अब बात करें महिलाओ की आपने लिस्ट बताज या क्या जाकि महिलाओ के लिए काम नहीं हुआ है मेरा यमानना है कि तवाम कामें हो गई है यो आपने बताया है मैं तरही मेनोहल भी खूले नहीं है जगह ज़वपे जनसुभधा केंद्र ही बन गए है जो ही महिलाओ के लिए आपने बता है हर चीज है लेकि सिफ कागज पे धायता को उतारने के लिए धप लगता है तो वही तो कह रही हूं कि ये दिखता कहां है कागज पे तो बहुत सारी गाड़ियां भी है जो देले बात आप मानते हैं कागज पे हर सुब्धा मिल गई है मह जब जाकर देखें महाँ बेंगे आपको बंद सोबस्व चाले मिलेगी कनदेशार टे όर गए खुले मेन वे तब खुले नहीं है जब को घ surprise हो जाती कान घटना हो घटना हो गई है जब कोई अ आभ पटना बदल गई पुरा विहार के यहां पे जो मेसेज आती है कि आपने पटना को बदलने में सक्षम रहा है तो यहीं पर योजना कालेज पर उतरेगी धरातल पर नहीं उतर पाएगी आपने भी बताया कि पुरूंता पर प्रतना को यह सा सवभाग हुआ कि पहली महापॉर पहली महिला महापॉर बनी बावजूद आपको लगता है कि महिलाओ के लिए काम होना चाहिए इतना पेपर पर हुए उसको धरातल पर उतारने के काम करेंगी आप जगह जगह देख रहे होंगी कि स्ट्रीट लाइट के साथ साथ कैमरा भी लगा हुआ है लेकिन जब हमारे बुजूर्गों के साथ हमारे महिलाओं के साथ चेन स्नेचिंग की घटनाए होती है तो असमाजी तत वो पकड़े नहीं जाते है क्योंकि वहां उस एरिया का कैमरा काम नहीं कर रहा होता है तो जो आप कह रहे हैं वो बात सही है कि कागजों पे तो बहुत सारे कारे हो गए लेकिन उसकी सुवीधा जनता तक नहीं पहुंची तो मैं आपके इस सवाल से पूरी तरह सहमुत हूँ और कोशिज करूंगी कि आने वाले समय में अगर मैं आती हूँ तो जरूर इन पे काम करूँ ठीक है आती हूँ तक तो ठीक है लेकिन ऐसे में एक अहम सवाल बनता है बरन ऐ हें पुरूर्णता होके चाथ रहे हैं और सारे टीज किरेट एक अधिया में अग्या पूरुष्य क्या आपको मेरे साथ फिर कुछ जगों का दौरा करना होगा जहां मैं गई हूँ लोगों को सुनी हूँ वो लोग बताएंगे कि मैं किस तरह से जन संपर कर रही हूँ और बिलकुल जमीन पे उतर के मैं अपना परचार परसार और अपने पटना नगर निगम की जनता से आसिरवा आप मार्केट में घूमेंगे तो आपको पता चलेगा जैसे मैं मसूस कर रही हूँ कि लोगों को पता ही निए कि डिप्टी मेर परतियासी कौन है जहां जहां भी मैं जा रही हूँ लोग यही सवाल कर अच्छे आप आई है हमें तो पता ही निए ता वोटिंग इसको करनी हूँ और मुझे कहीं कोई परतियासी चाहे मेर हो या डिप्टी मेर हो कहीं कोई किसी परतियासी से मुलाकात नहीं हुए उनके गाणिया मिल जाती है उनके बड़े-बड़े सांड बॉक्स लगे हुए गाणिया मिलती है लेकिन वो कहीं नहीं मिली आपकी गाणिया नहीं म तो कंडिडेट को किस रूप में आना चाहिए? कंडिडेट को बिलकुल काम करने के लिए आना चाहिए ना कि किसी पर डिपेंड होके आना चाहिए लेकिन ये उनकी समस्या है वो खड़ी है तो मैं उन पर ज्यादा कुछ नहीं बोलना चाहूंगी मैं अपने लिए अपील करना चाहती हूँ लोगों से कि वह एक बार मुझे मौका दें मैं आपके लिए काम करूँगी मैं सिंगनेचर कंडिडेट नहीं हूँ मैं डमी कंडिडेट नहीं हूँ मैं आपके स्विधा के लिए आपका डिसिजन खुद ले सकती हूँ इसे माम एक अंटिस स्वाल है, यदि पतना की जन्फा आपको मौका देती है, तो जितने के साथ ही, किन किन कामों का आप सबसे प्राश्मिता देगी, सबसे पहले करेगी, आपको लगता है को सबसे जाए हुआ है, चुकि यदि पतना नगर निगम की बात करे, तो बीच तो राजीब नगर जिसे नाला, मंदीरी की नाला, ये पटना नगर निगर जिसका जो कि सुझारूटी बेवस्त करना जुरी है, तो इसे मौका आपको मिलती है और जनता ने आपको कि इस यहां से बैठा दिया, तो सबसे पहले किन मुद्दो को आप ता तुरिक्ता देगी? मुद्दे, अभी देखा, आप जैसे आपने देखा कुछ साल पहले हमारा पूरा कंकरवाल बे उप गया था पाने से, तो उसका रीजन क्या है, जो नालों की उड़ाही नहीं हो पाती, जो बड़े-बड़े नाले हैं, अगर समय पे उनकी सफाई हो जाए, समय पे उनकी द समय से होस्पीटल नहीं पहुँच वाल था, तो इनक्राच्मेंट की वज़े से जाम की समस्या, एक समस्या तो है ही उससे दूसरी समस्या उत्पन हो रही है, तो अगर पतना नगर निगम ऐसे लोगों के लिए एक वेंडर जोन की अस्थापना करे, जो उन लोगों के अपलेशन है, उससे परेशान है, तो यह सब काम तो बहुत बड़े मौका दें, और मेरे चुनाव चीन बकरी चाप, करमांग संख्या वारा पे, टिप्टी मेर परत्यासी के रूप में, जो ब्लू बक्से में होगा, ब्लू बक्स मेरा होगा, टिप्टी मेर के के लिए, उ एक बार मुझे अपने सेवा का मौका दें, चेल तो रेखा में मौका मिलनी चाहिए, जिस प्रकार से महिला ससक्ति करन को ले करके, खुद अपनी जो कि मौनलजी बताई है, कहीं ने कहीं, जो काम धारातल तक नहीं उतर सकी है, और मैं जिस प्रकार से जनता से वादा किया, अपील के के लिए आती है, तो महिला ससक्ति करन को ले के, महिला के लिए खास के काम करने के जोगत है, चुकि महिला सीट है, पत्ना नागर निगम, महिला ठंडेट है, और ऐसे में अदि बीच राधानी, पत्ना बिहार के राधानी, महिला के लिए कुछ कर सकती है, महिला सस कि आखिर जल्दी चुना होने वाले हैं और पत्ना नगर निगम की जनता जो जीत की सर्ताज है कि इनके सर डालती है और जिस प्रकार से जनता और नेता चुना विवादाव फे खर उतरते हैं कि नहीं देखना दिल्चस्व होगा तमाम ख़बर आपके पोचा आते रहेंगे तब तके लिए रहें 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 तरी एन्यस नान निटरों के साथ धन्यवाद